Akshay Kumar की फिल्म Housefull 4 बॉक्स ऑफिस पर आग लगा रही है। फिल्म को रिलीज हुए हफ्ता पूरा हो चुका है और ये फिल्म लगातार बॉक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड तोड़ कमाई कर रही है। फिल्म ने अभी तक डोमेस्टिक बॉक्स ऑफिस पर 140 करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई कर डाली है। अक्षय के लिए ये साल बेहद ही खास रहा है। इस साल वो बैक टू बैक 100 करोड़ी फिल्में दिए जा रहे हैं। वहीं दिवाली के मौके पर रिलीज हुई Housefull 4 तो हर रोज कोई ना कोई बड़ा रिकॉर्ड तोड़ ही रही है। वहीं अब लीजिए खिलाड़ी कुमार ने एक और बड़ा रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। दरअसल एक मामले में अक्षय ने खुद की ही फिल्म 2.0 को भी मात दे डाली है। पिछले साल रिलीज हुई इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर धूम मचा दी थी। वहीं Housefull 4 ने 2.0 के भी छक्के छुड़ा दिए हैं। दरअसल Housefull 4 ने अपने पहले सोमवार को 34 करोड़ 56 लाख रुपए की कमाई की थी, जो कि अक्षय के करियर में सिंगल डे पर सबसे ज्यादा कमाई करने वाले आंकड़े हैं। सिंगल डे पर सबसे ज्यादा कमाई करने के मामले में Akshay Kumar की 2.0 सबसे आगे थी, जिसने रिलीज के चौथे दिन 29 करोड़ 16 लाख रुपए की कमाई की थी। लेकिन Housefull 4 इस मामले में आगे निकल गई है। वहीं चले बताते हैं आपको top 5 single day collections of Akshay Kumar films. Housefull 4 34 crore 56 lakh रुपए, 2.0 34 करोड़ रुपए, मिशन मंगल 29 करोड़ 16 लाख रुपए, गोल्ड 25 करोड़ 25 लाख रुपए, केसरी 21 करोड़ 51 लाख रुपए। तो देखा आपने, अक्षय ने इस मामले में 2.0 के साथ मिशन मंगल, केसरी और गोल्ड को भी मात दे डाली है। आपको बता दें कि फिल्म में अक्षय के साथ Ritiesh deshmukh, Bobby Deol, Kriti sanon, pooja hedge और कृति खरबंदा जैसे स्टार्स भी अहम रोल में दिखाई दिए हैं। फिल्म को मिल रहे जबरदस्त रिस्पांस को देखकर तो ऐसा ही लग रहा है कि ये फिल्म जल्द ही बॉक्स ऑफिस पर 200 करोड़ का आंकड़ा भी पार कर लेगी। बात करें फिल्म के बजट की तो फिल्म का बजट लगभग 80 करोड़ रुपए है। साथ ही इस फिल्म को 3900 स्क्रीन्स पर रिलीज किया गया है। वेल, देखने वाली बात तो अब ये होगी कि farhad samji के डायरेक्शन में बनी ये फिल्म कितने दिनों बॉक्स ऑफिस पर टिकी रहती है। वैसे आपकी इस पर क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं और bollywood से जुड़ी खबरों को जानने के लिए आप बने रहें हमारे साथ।
सर के बारे में आपको तो पता ही है, वो प्रैंकस्टर के लिए अच्छे जाने जाते हैं, हर शूटिंग में वो करते हैं प्रैंक के लिए, सेट पे प्रैंक के लिए सेट पे प्रैंक करते हैं।
किसके लिए? प्रैंक के लिए।
तो आप तीनों ने क्या कुछ ऐसा एक्सपीरियंस रहा प्रैंक आप लोगों के साथ हुआ, क्योंकि हमेशा करते हैं वो?
I think thanks to him हम दोनों के, हम तीनों के हाथों में गोबर था एट वन पॉइंट। उन्होंने आपको याद नहीं है?
Horse shit, to be precise, horse shit.
No, no, it wasn't. <laughs> नहीं, ऐसे वो गेम खेलते हैं कि you know like he will blindfold us और फिर हमें, uh, but,
Of course it was गोबर। हाँ हाँ।
अरे ऐसा मत कहो, ये लिख
but
No, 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 let's explain it.
देंगे। बाकी पूरा कुछ, अ, Film के बारे आए ना आए, ये जरूर आएगा कि हीरोइन के हाथ में गोबर।
Okay. Okay, let's get this straight.
उन्होंने एक दिन हम लोग सेट पे बैठे हुए थे तो बस बातों बातों में बोला तुम्हें अपनी किस्मत के बारे में क्या लगता है, तीनों लड़कियों से पूछा। And that's how the prank started, and it was all done in great spirit. So let's make that very clear. But yeah, he's one of the funniest people we worked with, and uh, very respectful and very funny. Very, very funny.
Okay, uh, एक, एक जान, uh, शुरू करें, मतलब आगे बढ़ने से पहले एक एक मीडिया वाले एक प्रश्न पूछे, भगवान का वास्ता है, तीन तीन लेके आया, वो तीन लाता है, वो तीन लाता है, एक एक
अक्षय पाजी,
ओके रिते
पूछ लो।
अक्षय पाजी here on the left, Akshay पाजी here on the left,
रितेश जी, Ritesh ji, uh,
या हाँ, या
यहाँ पे, यहाँ पे, हाँ जी। Uh, this is Simran Singh here for, from Firstpost and congratulations to the team. Within 9 years, this is the fourth film. So मेरा सवाल आपसे ये है कि जैसे, जैसे आप पिलर हैं, रितेश जी पिलर हैं, चंकी जी पिलर है, साजिद भाई पिलर है, वैसे एक और पिलर थे वो है Sajid Khan जो इस फिल्म के डायरेक्टर जिन्होंने हेल्प की थी। But in future will you work with him again?
Well, uh, देखिए, uh, if he is सब कुछ ठीक रहा, if he is acquainted with everything, I may say which I don't know what has happened exactly, and if he is, after that surely I will.
Ritesh ji आपके ठीक सामने, हाय।
हाँ सर।
You know, uh, कल हमने आपको एक डिफरेंट अंदाज में देखा एंड आज हम यहाँ पर आपको एक डिफरेंट अंदाज में देख रहे हैं। कभी आप तलवार निकाल लेते हैं, कभी माइक, you know, और क्या-क्या निकाल लेते हैं। पहला सवाल।
सर अनफॉर्चुनेटली आप जैसे सवाल नहीं निकाल पाता।
ओके,
वाह बांगड़ू महाराज वाह।
शायद, शायद पुनर्जन्म,
जी।
शायद अगर आप पुनर्जन्म लेंगे, अगर आप जर्नलिस्ट बनेंगे तो ऐसे सवाल निकाल लेंगे।
नहीं सर, फिर भी नहीं करूँगा।
Okay, you know, uh, different different acting करते हैं आप।
जी।
मतलब अक्षय जी जब Bobby Deol ये ऐसे तीनों महारानियाँ आपके सामने रहती तब आप ऐसी एक्टिंग निकाल लेते हैं या कुछ वर्कशॉप करना पड़ता है आपको?
um, नहीं, एक्चुअली क्या था कि जब, um, इ-, इन्होंने किरदार लिखा है, आ, जब इतने होनहार लेखक इतनी अच्छी तरह लिखते तो एक्टर्स को बहुत कम करना पड़ता है क्योंकि लाइन ही इतनी अच्छी होती है, and then they guide you कि एग्जैक्टली उसको कैसे करना पड़ता है।
हम्म।
Um, and, um, so all thanks to, um, the, the writing and the director that has helped me do this. But what I said was in good spirit, so if, if it hurts you, I'm damn sorry.
No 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 no, it's okay.
But I have to say that जितना नज़ाकत, अ, और अदा रितेश में है, हम तीनों में मिलके नहीं है।
हम तीनों में नहीं है। मिलाकर भी नहीं है।
<laughs> लाइक मुझे I have to come to take classes from Bangdu Maharaj. <laughs>
अच्छा, एक आखिरी सवाल, अ, एक आखिरी सवाल आप तीनों महारानियों से है, you know कि अगर हाउसफुल जब आई थी and now Housefull four, Housefull 4, so आप लोग को लगा था जब आपने हाउसफुल देखी होगी कि हम एक दिन Housefull 4 के प्रेस कॉन्फ्रेंस में होंगे, लाइक हाउसफुल?
यार तब तो मुझे यही नहीं पता था कि मुझे एक्टर बनना है।
ओह
वो तो बहुत <laughs> मतलब, uh, I think तब से अब तक काफ़ी कुछ बदला है, but it it's very very surreal and, uh, specially for me, uh, coming back to working with Sajid Nadiadwala sir, who's launched me.
Yeah, even I didn't think.
Um, I think, uh, this is the best way I could have come back working with him at home with a great franchise like Housefull 4.
Pooja ji,
Yeah, I don't think मुझे कभी लगा था कि मैं हाउसफुल करने वाली हूँ because like she said, I never thought I would be an actor. Uh, but I think जो आपने 1, 2 और 3 हाउसफुल देखा ये बहुत ही अलग है। इवन सिंपल थिंग्स जैसे कि हम राजकुमारियाँ, uh, बहुत ही like we are warrior princesses, you know, तो, uh, हम एक्शन कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं फिल्म में, and I think it is, uh, it's something that's so unique, uh, that I got to play past life and present life in one film, so it's gonna be unique.
आप कुछ कहना चाहेंगे कृति खरबंदा जी?
Uh, Housefull is probably my most favorite comedy franchise film. Uh, I can't believe sometimes that I'm a part of it. जब पहला पोस्टर आया था, uh, for me it was a moment of pride. मैंने मॉम को सबसे पहले व्हाट्सएप पे भेजा before I posted it online saying, Ma, I can't believe I'm in Housefull. It was a very emotional moment for me. Uh, apart from that, I think all I'd like to say is, of course, every movie is special, but Housefull definitely, it, uh, ticks something off my bucket list, and I find it a matter of great deal to have worked with such lovely people. And, uh, period drama भी कर लिया, Housefull भी कर ली, 2 in 1 हो गया हमारा तो।
जी जी, अक्षय जी, अक्षय जी एक आपके ठीक सामने ही आ, एक आखिरी सवाल मेरा आपसे, you know आपने कई बार बताया है कि आ, जिससे आपने एक्टिंग सीखी है, जो आपके गुरु हैं वो है मिस्टर अमिताभ बच्चन जी।
इनकी लिस्ट है एक।
आ, आ, हाल ही में उन्हें जो है दादा साहेब फाल्के अवार्ड के लिए उनका नाम आया है, तो अगर आप अपने कुछ ब्यूटीफुल अल्फाज उनके लिए कुछ अगर आप कह सकें। रितेश जी आपसे भी, बॉबी जी प्लीज़
जी मैं उनको फ़ोन करके कह दूँगा, कह दूँगा, कह दूँगा, आओ कर लूँगा बेटा, कर लूँगा मैं।
हमारे लिए वीडियो बाइट, वीडियो बाइट।
Hello, Akshay sir, this is Surya here from Bollywood Crazies, and there is one question, uh, sir. Hi, this is here. Yeah, Akshay sir. Yeah, my question, uh, to you is like, इस तरह की कॉमेडी जेनर थोड़ा आजकल कम आ रही है और कॉमेडी फिल्में थोड़ी कम बन रही है। ऐसे में एक यूनिक कंसेप्ट लेकर इतनी, uh, बड़ी फिल्म बनाना कितना डिफिकल्ट रहता है एज एन एक्टर के लिए, दो अलग-अलग रोल करना और मेकर्स के लिए इस तरह की फिल्म जस्टिफाई करना, एक बड़ी फिल्म बनाना ताकि ऑडियंस को पसंद आए, because the trailer was mind blowing. Yeah,
बस सबसे पहले शुक्रिया कि आपको ट्रेलर अच्छा लगा। दूसरी बात है, एक शेर दिल दिल चाहिए होता है इतनी बड़ी फिल्म बनाना, जो कि हमारे साथ फॉक्स हैं, हमारे साथ Sajid nadiadwala है, अ, इन्हीं का शेर दिल है जो इतनी बड़ी बड़ी फिल्म बना लेते हैं। और, और मुश्किल बहुत रहता है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स रहती हैं, बहुत सारी चीज़ें रहती हैं, बहुत सारे इतने एक्टर्स को लेके उनको एक फिल्म के अंदर पिरोना वो बहुत ही आ, मुश्किल रहता है। लेकिन आ, अगर आ, जितने भी आर्टिस्ट और जितने भी टेक्नीशियंस खेल के काम करें तो इस आ, मुश्किल का पता नहीं चलता, बहुत आसानी से निकल जाती है। ये फिल्म करीबन आठ नौ पहले ही ख़त्म हो गई थी। उसके बाद वीएफएक्स की वजह से आ, वक्त लगता है वीएफएक्स को, जैसे आप जानते हो, क्योंकि जैसे आपने वीएफएक्स देखे हैं तो, और ये आ, वरना तो ये हमारी फिल्म मुझे लगता है हमने करीबन ना करीबन साठ या सत्तर दिन के अंदर ख़त्म कर दी थी, तो बहुत जल्दी ख़त्म कर दी इसको।
Uh, Sajid sir, this side. So in the uh, in the last.
आप आपका माइक बंद है।
हमें आ रहा है, हमें आ रहा है।
Okay, uh, just just one thing. After this question, we'll be uh, shifting to the international media also. Just a few questions to them, and we'll come. We'll be coming back to uh, us.
And Manish, after this, uh, इनके साथ फिर I I would like I would request हम से that two three questions to uh, for the people behind if they can they want to ask also.
हाँ जी sir. Absolutely, absolutely. I think they'll be more than happy. They'll.